Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग? सो आज हम लोग swasthvritta में हीलियोथेरेपी टॉपिक, मतलब कि sun bath या जो सूर्य की किरणों के द्वारा जो चिकित्सा की जाती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये चिकित्सा पद्धति सामान्य तौर पे अगर देखा जाए तो naturopathy में यूज़ होती है, लेकिन swasthvritta में चूंकि ये टॉपिक है तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इस टॉपिक में हम लोग जानेंगे, पहले तो इसका परिचय देखेंगे कि सूर्य किरण एवं रंग चिकित्सा होती क्या है और सूर्य को क्यों महत्व दिया गया है इतना ज़्यादा। फिर इसके बाद सूर्य रश्मियों के रंग, मतलब कि सूर्य की किरणों में कितने प्रकार के रंग होते हैं। फिर उसके बाद दोषों का रंगों के साथ संबंध, मतलब जो वात पित्त कफ दोष हैं, कौन सा दोष किस रंग के साथ क्या संबंध रखता है इसके बारे में। तत्पश्चात इसके बाद रंगों का शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है उसके बारे में देखेंगे। उसके बाद आतप स्नान का समय, मतलब कितने समय तक ये जो स्नान है, ये थेरेपी है, इसका प्रयोग करना चाहिए। हम इस हीलियोथेरेपी को कितने प्रकार से ले सकते हैं, कितने प्रकार से लाभ उठा सकते हैं और इसके क्या लाभ हैं और क्या हानि है, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। और सूर्य रश्मियों के उपयोग की अन्य विधियां और किन किन तरीकों से सूर्य की जो किरणें हैं इनका चिकित्सा में प्रयोग किया जा सकता है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। सो, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमें फेसबुक और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं तो सबसे पहले देखते हैं इसका परिचय। तो परिचय में अगर देखा जाए तो हमारी संस्कृति में प्राचीन काल से ही सूर्य को देवता या भगवान मानकर उनकी पूजा अर्चना की जाती है। सूर्य को देव, भगवान देवता की उपाधि की दी गई है। तैत्तरीय ब्राह्मण में लिखा है, सूर्योदय व सूर्यास्त के समय सूर्य को ध्यान करने वाला ब्राह्मण सभी सुखों को प्राप्त करता है। मतलब कि सूर्य को ध्यान करने वाला, मतलब ठीक है, इससे तात्पर्य ये भी हो सकता है कि जो सूर्य के सामने सूर्य नमस्कार करे, ये सब चीज़ों से भी इसको लिया जा सकता है। ठीक है, सूर्य से हमें ताप ही नहीं बल्कि बुद्धि व दीर्घ आयुष की भी प्राप्ति होती है। तो तापते मतलब कि सूर्य तो हीट जनरेट करता ही है, सन से हमें हीट तो मिलती ही है, उसके साथ ही साथ इसको चिकित्सा में भी किसी तरह से उन लोगों ने माना होगा, इसी वजह से उन्होंने बुद्धि और दीर्घ आयुष की भी प्राप्ति होती है बताया है। इससे यह पता चलता है कि वो इसको हीट के सोर्स की तरह तो मानते ही थे, तथा साथ ही साथ जो आ, पुराने समय के लोग थे उन्हें भी ये भी पता था कि इसको हम चिकित्सा में भी प्रयोग कर सकते हैं। इसी के साथ एक श्लोक है, सवितान सुवतु सर्वातीतम सवितानो रास्तान दीर्घमायु। ठीक है, मतलब यह श्रेष्ठ प्रकाश जो विश्व को प्रकाशित कर रहा है यह हमें सुबुद्धि और दीर्घायुष प्रदान करे। प्लीनी का कथन है, रोम में 600 वर्ष तक कोई चिकित्सा नहीं था और रोम के निवासी चिकित्सा का काम सूर्य रश्मियों से लेते थे। तो इतिहास में भी ये बताया गया है कि, कि पुराने समय के लोग सूर्य रश्मियों के द्वारा या सूर्य की किरणों के द्वारा चिकित्सा प्रोवाइड कराते थे। इसके बाद ऋग्वेद का एक श्लोक है, सूर्य आत्मा जगतस्तस्थुश्च, मतलब कि सूर्य ही स्थावर व जांगम की आत्मा है। ठीक है, इसके बाद एक और श्लोक दिया गया है, क्या है कि अंतश्चरित रोचन अस्य प्राणपानति व्याख्यम महिषो दिवम। ठीक है, मतलब भगवान सूर्य की जो प्रभा है वह शरीर के मध्य में प्राण रूप होकर रहती है। अतः शरीर को स्वस्थ एवं दीर्घजीवी होना भगवान सूर्य की कृपा पर निर्भर करता है। इसके साथ अथर्ववेद में एक श्लोक दिया गया है, उद्दन्नादित्य रश्मि भी शीर्षणे रोगम मनीषा, मतलब प्रातःकाल की आदित्य किरणों से अनेक व्याधियों का नाश होता है और सूर्य रश्मियों में विष दूर की अपूर्व शक्ति होती है। तो यहाँ से इसकी चिकित्सा का भी वर्णन होता है। अथर्ववेद में भी सूर्य के द्वारा चिकित्सा का वर्णन के जो सबूत हैं वो मिलते हैं। सो ये हो गया इसका परिचय। फिर इसके बाद देखते हैं सूर्य रश्मियों के रंग। तो अगर देखा जाए तो अगर देखा जाए तो हमारे ऋषियों ने सूर्य के सात रंगों को पहचाना है और माना है। ठीक है, तो उन्होंने ऋग्वेद में श्लोक भी दिया है, सप्त अश्वो हरितो रथे वहंती देव सूर्यम शोचिष्केशम विचक्षणा, मतलब श्लोक है। ठीक है, तो ये श्लोक क्या कहता है कि अर्थात हे सूर्य, आपके रश्मि रूपी सात अश्व किरण रूपी केश युक्त रथ में आपको विचरण कराने ले जाते हैं। ऐसा प्रतीत होता है ये सात अश्वों की कल्पना सात रंगों की किरणों के कारण ही की गई होगी। ठीक है, सो ये पेंटिंग आप देख सकते हैं, इसमें जो सूर्य देव हैं वो सात घोड़ों के साथ निकल रहे हैं और इन सात अश्वों से जो प्रकाश के जो सात रंग होते हैं उसको दिखाने की कोशिश की गई है। सामान्य दृष्टि से देखने पर हमें सूर्य की किरणें श्वेत ही दिखाई पड़ती हैं, परंतु प्रिज्म से देखने पर सूर्य की किरणों के सात रंग स्पष्ट रूप से दृष्टिगत होते हैं। तो ये देख सकते हैं आप लोग कि जो प्रिज्म से सात रंग कैसे हैं। ठीक है, जैसे बैंगनी, गहरा नीला, नीला, हरा, पीला, नारंगी व लाल। तो बैंगनी को यहाँ पे वॉयलेट कहा गया, गहरे नीले को इंडिगो, नीले को ब्लू, हरे को ग्रीन, पीले को येलो, नारंगी को ऑरेंज और लाल को रेड कहा गया। तो इसका एक निमोनिक भी बनता है विबग्योर, आप लोग इसको जानते होंगे। तो इंद्रधनुष में सात कलर होते हैं, ठीक है, और जिसका निमोनिक है विबग्योर। और ये सातों रंग मिलकर के व्हाइट कलर बनाते हैं, श्वेत रंग बनाते हैं, इसलिए सूर्य की किरणें हमें श्वेत दिखाई पड़ती हैं। और इन सातों रंगों में मुख्य तीन ही रंग हैं, लाल, पीला व गहरा नीला। तो लाल हो गया रेड, पीला येलो और गहरा नीला मतलब कि इंडिगो कलर हो गया, ठीक। शेष रंग इन्हीं तीनों के परस्पर संयोग से बन जाते हैं। बाकी के जो रंग हैं इन्हीं के जो कॉम्बिनेशन है उससे बनते हैं। सभी ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हुए अपनी अपनी किरणें पृथ्वी पर डालते हैं, ठीक है। तो जब सूर्य जो है वो ग्रहों पे, जैसे चंद्रमा हो गया, तो चंद्रमा तो ग्रह नहीं है, सभी ग्रह हैं वो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं, ठीक है। और जब सूर्य की किरणें उन पर पड़ती है तो वो हमें कभी-कभी दिखाई पड़ते हैं, तो वो चमकते हुए दिखाई पड़ते हैं। तो उनकी किरणें भी पृथ्वी पे आती हैं कुछ हद तक। तो उसके बारे में भी आचार्यों ने कहा है कि चंद्रमा की किरणें चांदी के समान, मंगल की किरणें लाल, बुध की किरणें पीली, बृहस्पति की किरणें नारंगी और शुक्र की किरणें नीली होती हैं। राहु मतलब पृथ्वी की किरणें काली होती हैं और केतु मतलब पृथ्वी की छाया की किरणें हल्की आसमानी रंग की होती हैं। तो यहाँ पे उन्होंने ग्रहों के द्वारा जो किरणें निकलती हैं, जो प्राप्त होती हैं, उसके बारे में भी वर्णन किया गया है। इसके बाद क्या है कि प्रत्येक ग्रह की गति अलग-अलग होने के कारण किसी स्थान पर किसी की किरणें अधिक व किसी कम पड़ती हैं और इसी तरह अपना प्रभाव भी दिखाते हैं। तो ग्रहों की जो स्पीड है वो अलग-अलग होती है, ठीक है। सो कहीं पे कभी कम किरणें पड़ेंगी, कहीं पे किसी ग्रह की ज़्यादा किरणें पड़ेंगी, इसका भी उल्लेख बताया गया है। फिर इसके बाद देखते हैं दोषों व रंग, दोष एवं रंग, ठीक है। तो अगर दोषों की बात की जाए तो हम सभी जानते हैं कि दो मानसिक दोष होते हैं, रज एवं तम। सत्व को मानसिक दोष नहीं बताया गया है, ठीक है। और तीन शारीरिक दोष होते हैं, वात पित्त कफ। तो इनका रंगों के साथ क्या संबंध है उसके बारे में देखते हैं। तो दोष व रंग के बारे में अगर बात की जाए तो जो पीला रंग होता है वो वात दोष को बढ़ाता है या और वात दोष से संबंध रखता है। और मानसिक दोष की बात की जाए तो यह तम को बढ़ाता है। जो लाल रंग होता है वो पित्त दोष को बढ़ाता है और रज से संबंध रखता है। और जो नीला रंग होता है वो कफ को बढ़ाता है और सत्व से संबंध रखता है। सो ये हो गया दोषों एवं रंगों में संबंध। फिर इसके बाद देखते हैं रंगों के प्रभाव। तो रंगों के प्रभाव अगर देखा जाएगा तो जो लाल और नारंगी रंग है यह उष्ण होता है, नीला रंग है यह शीत का प्रतीक है, जो पीला रंग है यह शीतोष्ण होता है, आसमानी रंग अत्यंत शीत होता है, बहुत ही ज़्यादा ठंडा, हरा रंग समशीतोष्ण मतलब कि कुछ ठंडा कुछ गर्म होता है, श्वेत जो होता है वह शांत होता है, ठीक है। इसी वजह से सफ़ेद रंग को शांति का प्रतीक माना जाता है, पीस, ठीक है। आप सभी ने देखा होगा मूवीज़ में कि जब दुश्मन शांति का जो पैगाम लेके आता है वो सफ़ेद रुमाल या सफ़ेद कपड़ा लहराता है, तो सफ़ेद श्वेत रंग से शांत होता है, ठीक है। सो ये हो गया रंगों के प्रभाव। फिर इसके बाद देखते हैं अलग-अलग रंगों के शरीर पे क्या प्रभाव पड़ते हैं उसके बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं लाल रंग। तो लाल रंग को रेड कलर बताया जाता है, ठीक है। तो यह सूर्य की किरणों में सबसे अधिक स्थान वाला उत्तेजक, स्फूर्ति, बल व शक्ति बढ़ाने वाला होता है, क्रियाशीलता बढ़ाने वाला, ठीक है, वह अग्नि तीव्र करने वाला होता है, ठीक है। लाल रंग हम जानते हैं, लाल रंग पित्त को बढ़ाने वाला होता है, तो पित्त अगर बढ़ेगा तो अग्नि भी तीव्र होती है। इसका उपयोग वायु विकारों में, ठीक है। अब वात का क्या गुण होता है? तख्त, रुक्ष और शीत होता है। तो जहाँ पे शीत है उसको दूर करने के लिए हीट चाहिए, पित्त से हीट मिलती है इसलिए, और पित्त किससे बढ़ेगा? लाल रंग से। तो इसका प्रयोग वायु विकारों में, शीत जनित रोगों में तथा अनियमित मासी स्राव आदि में किया जाता है, ठीक है। अगर अनियमित रूप से मेंस्ट्रुअल आ रहे हैं फीमेल को, तो उसमें भी लाल रंग का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक। सो ये हो गया लाल रंग। फिर इसके बाद देखते हैं नारंगी रंग। तो सूर्योदय व सूर्यास्त के समय का रंग है, ठीक है। यह ऊर्जा, उत्साह और कार्य क्षमता को बढ़ाता है, ठीक है, कार्य करने की क्षमता को यह बढ़ाता है। शीत से उत्पन्न रोग, तंत्रिका तंत्र के रोग मतलब नर्वस सिस्टम के रोग, मानसिक कमजोरी व मांसपेशी शिथिलता व क्षय आदि रोगों में हितकारी है। तो यहाँ पे बताया गया है शीत से उत्पन्न रोग, न्यूरल प्रॉब्लम, तंत्रिका तंत्र के रोग, मानसिक कमजोरी व मांसपेशी शिथिलता, क्षय आदि रोगों में हितकारी है, ठीक। फिर इसके बाद देखते हैं, फिर देखते हैं पीला रंग। तो पीला रंग भी नारंगी रंग के समान गुणधर्म वाला होता है, मतलब कि इसके जो इफेक्ट हैं वो नारंगी रंग के समान होंगे, लेकिन किंतु उससे अल्प उष्ण होता है, मतलब कि ठंडा होता है उससे, ठीक है। और इसका प्रयोग मधुमेह, पक्षाघात, नपुंसकता व विबंध आदि में हितकारी होता है। इसका जो प्रयोग है वह मधुमेह, पक्षाघात, नपुंसकता और विबंध आदि रोगों में किया जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद देखते हैं हरा रंग। तो हरा रंग आँखों के लिए शीतल व शक्तिवर्धक होता है। जो ग्रीन कलर होता है वो आइज़ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और यह पित्तज व्याधियों में बहुत हितकर है, मतलब कि पित्त दोष से होने वाली व्याधियों से बहुत ही ज़्यादा रिलीफ दिलाता है। फिर इसके बाद देखते हैं नीला रंग। नीला रंग तो नीला रंग त्वक विकार व पित्तज विकारों में लाभकर है। तो कफ से बेसिकली देखा जाए तो आ, नीला रंग जो है वो कफ को बढ़ाता है और कफ से मुख्य रूप से त्वक विकार भी होते हैं, तो यह त्वक विकार व पित्तज विकारों में लाभ लाभप्रद है, ठीक है। स्नायुओं को शक्ति प्रदान करता है और इसमें क्रोध को दूर करने के गुण होते हैं, ठीक है। तो नीला रंग जो होता है वो मानसिक दोष के अगर देखा जाए तो मानसिक दोष में सत्व को बढ़ाने वाला होता है। तो सत्व बढ़ता है तो क्रोध आदि जो भी नेगेटिव चीज़ें हैं वो दूर रहते हैं। इसलिए जो नीला नीला रंग को एक तरह से देखा जाए तो शांति या पीसफुल कलर भी बोला जाता है। सो नीले रंग में क्रोध को दूर करने के भी गुण होते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद देखते हैं गहरा नीला। गहरा नीले का मतलब इंडिगो कलर। तो यह कीटाणुनाशक होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये देख लीजिए, कीटाणुनाशक कलर होता है, ठीक है। जननांगों के शोथ और दाह आदि में उपयोगी होता है। तो जननांगों में जो भी इन्फेक्शन है या एडिमा है, शोथ है और दाह आदि हो रहा है तो उसमें बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। फिर इसके बाद देखते हैं बैंगनी कलर मतलब वायलेट कलर। तो वायलेट इसके जो गुण होते हैं वो नीले रंग की तरह ही होते हैं, ठीक है। और इसके प्रभाव से नींद बहुत अच्छी आती है और रक्त अल्पता में विशेष रूप से उपयोगी है। अगर खून की कमी है तो यह कलर विशेष रूप से उपयोगी होता है, ठीक है। सो ये हो गया कलर का जो आ, प्रभाव होता है बॉडी पे किस प्रकार पड़ता है उसके बारे में। आई होप आपको समझ में आया होगा। फिर इसके बाद देखते हैं आतप स्नान का समय, मतलब कि जो sun bath लेते हैं उसका कितना टाइम होना चाहिए उसके बारे में। तो आतप स्नान जो होता है वो दिन के ठंडे समय में करना चाहिए, जैसे कि सुबह का टाइम हो गया या शाम का टाइम हो गया, ठीक है। अगर देखा जाए तो शीत ऋतु में सुबह सात से दस बजे तक व ग्रीष्म ऋतु में सुबह छः से सात बजे तक इसका प्रयोग कर सकते हैं। दस मिनट पेट के बल लेटकर व दस मिनट पीठ के बल लेटकर आतप स्नान लेना चाहिए। तो पहले पेट के बल दस मिनट ले लेंगे, फिर उसके बाद पीठ के बल ले लेंगे, ठीक है। और धीरे धीरे पहले दिन दस मिनट, फिर बाद में पंद्रह मिनट, फिर बीस मिनट, ऐसे करके धीरे धीरे अवधि बढ़ानी चाहिए। और ग्रीष्म ऋतु में एक घंटा व शीत ऋतु में तीन घंटे तक आतप स्नान लिया जा सकता है। मतलब कि दस मिनट से बढ़ाते बढ़ाते गर्मियों में आप मैक्सिमम एक घंटे तक कर सकते हैं और ठंडियों में मैक्सिमम तीन घंटे तक आप ये ड्यूरेशन कर सकते हैं। फिर इसके बाद देखते हैं आतप स्नान, मतलब कि आप sun bath कितने टाइप से ले सकते हैं इसके बारे में। तो एक तो सामान्य हो गया, ठीक। इसके बाद दूसरी होगी स्वेद लाने के लिए, हम इसके बारे में अभी विस्तार से पढ़ेंगे, ठीक है। तो दूसरा हो गया स्वेद लाने के लिए, तीसरा हो गया रिकली का धूप स्नान, ठीक है। उसके बाद कूने का धूप स्नान, गीली चादर का धूप स्नान, स्थानीय धूप स्नान और रंगीन कांच के शीशे अथवा पानियों के द्वारा धूप स्नान, ठीक है। सॉरी, पानियाँ नहीं है, इसे पन्नियाँ लिखेंगे, ये पन्नियों के द्वारा धूप स्नान, ठीक है। तो पन्नियों के द्वारा भी धूप स्नान होता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि सामान्य विधि के द्वारा जो स्नान लिया जाता है वो कैसा होता है। तो सामान्य विधि में धूप में ज़मीन या तख्त पर बिछौना बिछाकर लेट जाएं, ठीक है, नॉर्मल लेट जाते हैं। और ध्यान रखें उस स्थान पर अधिक वायु न लगती हो, ठीक है। याद रहे कि उस स्थान पे ज़्यादा तेज़ हवा ना चल रही हो, ठीक है, या हवा चल रही हो तो वो उस स्थान पे ना आए जो आपको ज़्यादा, मतलब कि आप लेटे तो वहाँ आपको ज़्यादा वायु ना लगे, ठीक है। सिर को कपड़ों से ढक लें, जो सर का भाग है उसको कपड़ों से आप ढक लें, ठीक है। और इसमें व्यक्ति अपनी इच्छा अनुसार समय तक धूप का सेवन कर सकता है, sun bath ले सकते हैं जितने टाइम तक आप चाहें।
ठीक, इसके बाद देखते हैं स्वेद लाने के लिए जो स्नान होता है। तो स्वेद लाने के लिए इस विधि में पसीना आने तक आतप का सेवन किया जाता है, मतलब हीट का सेवन किया जाता है। ठीक है, इसमें गर्म पानी पिया जाता है और 20-30 मिनट धूप में लेटा जाता है। ठीक है, इसमें इतने समय में स्वेद की प्रवृत्ति हो जाती है, मतलब पसीना आने लगता है। और इसी के साथ बीच-बीच में आपको गर्म पानी भी पीना चाहिए। ठीक है, तो जो पानी पीते हैं वो गर्म होना चाहिए जिससे पसीना आता है। सर को गीली तौलियों से ढककर आतप का सेवन करें। जो सर होता है उसको गीली तौलियों से रखा जाता है। तो सामान्य स्नान और स्वेद लाने वाला स्नान, इन दोनों विधियों से आतप सेवन के पश्चात शीतल जल से स्नान करना चाहिए, जिससे आतप सेवन से स्वेद के द्वारा जो मल शरीर के बाहर आया है वो बाहर निकल जाए या उसका निष्कासन हो जाए। ठीक है, सो आई होप ये स्वेद लाने वाला स्नान भी आपको समझ में आया होगा। इसमें आ, प-, गर्म पानी पीते हैं और 20-30 मिनट तक धूप में लेटते हैं, फिर पसीना आ जाता है और पसीना आने के बाद ठंडे पानी से नहाते हैं, जिससे जो, आ, पसीना होता है, जो गंदगी होती है शरीर की, वो बाहर निकल जाती है। फिर इसके बाद देखते हैं रिकली का धूप स्नान। तो, आ, रिकली का धूप स्नान में क्या होता है कि यह स्नान सूर्योदय के समय कराया जाता है, मतलब मॉर्निंग में कराया जाता है। इसमें जो है ना, शरीर को पूर्णतः निर्वस्त्र कर स्नान लिया जाता है, मतलब कि पूरा निर्वस्त्र कर दिया जाता है, फिर फुल बॉडी स्नान लिया जाता है। और इस स्नान से एक दिन पहले संपूर्ण शरीर को धूप नहीं दी जाती, इससे एक दिन पहले शरीर को धूप नहीं दिया जाता है। ठीक है, मतलब कि पहले दिन जब लटाएंगे तो, आ, पूरी बॉडी को नहीं देंगे। ठीक है, मतलब पहले दिन पैरों के पंजों को देंगे, फिर दूसरे दिन पैरों तक, फिर तीसरे दिन जंघा तक, फिर चौथे दिन नाभि तक, फिर धीरे धीरे बढ़कर नौवें दिन गले तक धूप स्नान कराया जाता है तथा दसवें दिन रोगी के संपूर्ण शरीर को धूप में लाते हैं। और यह धूप स्नान पाँच-पाँच मिनट के अंतर पर तीन चक्रों में पूर्ण होता है। मतलब कि पहले दिन पाँच मिनट के जो तीन सेट हैं वो लगाएंगे, उसमें पंजे में रखेंगे, फिर दूसरे दिन सेम चीज़ें पैरों तक आएंगी, तीसरे दिन बढ़ती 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 दसवें दिन फुल बॉडी तक आती हैं। धूप में रहने के समय भी धीरे धीरे बढ़ाया जाता है और ये जो टाइम है ये भी बढ़ाया जाता है। ये तीन मिनट से लेकर दसवें दिन आधा घंटा तक बढ़ाया जाता सकता है। और हर बार क्या गीली तौलियों को शरीर से पोंछा जाता है। और यह धूप स्नान बालकों व शारीरिक मानसिक दौर्बल्य, चर्म रोग आदि में विशेष हितकारी होता है। ठीक है, त्वचा के रोगों में भी यह स्नान हितकारी होता है। ठीक है, फिर इसके बाद देखते हैं कूने का कूप स्नान, सॉरी ये कूप नहीं ये धूप है, तो कूने का धूप स्नान। तो सर्वप्रथम रोगी को लंगोट पहनाकर धूप में लटाते हैं, जहां वायु का झोंका ना आता हो, हवा ना चलती हो। कहीं भी अगर आप sun bath करा रहे हैं तो मेक श्योर कि उस जगह पे हवा ना चलती हो, ठीक है। चेहरा, सिर व नाभि को धूप से बचाने के लिए केली पत, केले की पत्ती अथवा अन्य पत्तियों अथवा गीले कपड़े से ढक देते हैं, ठीक, कपड़े से ढक देते हैं। धूप स्नान आधे से डेढ़ घंटे तक चल सकता है। आवश्यकता व रोगी इसकी स्थिति के अनुसार समय को कम या अधिक भी किया जा सकता है। तो अगर ये डेढ़ घंटे तक जनरली लिया जाता है, लेकिन अगर आपके पास समय नहीं है या कोई किसी कोई और आवश्यक कार्य है तो आप इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। धूप स्नान के पश्चात बंद कमरे में सिर से स्नान करा शरीर को तौलियों से पोंछ देते हैं। यदि रोगी क्षीण है तब स्नान के स्थान पर शरीर को गीले तौलिए से ही पोंछ देते हैं, ठीक है। अगर रोगी कमज़ोर है तो स्नान नहीं कराते हैं, गीले तौलिए से पोंछ देते हैं। तत्पश्चात कट स्नान या मेहन स्नान कराते हैं, ठीक है। कट स्नान मतलब घुटनों तक स्नान कराते हैं, ठीक। यदि रोगी इसमें भी सक्षम नहीं है तब पेड़ू पर ठंडी पट्टी 20-20 मिनट के लिए रखी जाती है। अगर रोगी इसमें भी नहीं सक्षम है तो पेड़ू पर, पेट पर ठंडी पट्टी 20 से 25 मिनट तक रखी जाती है। इस स्नान के प्रभाव से विजातीय तत्व जो टॉक्सिक तत्व होते हैं वो स्वेद मल मूत्र द्वारा शरीर से बाहर निकल जाते हैं और वह स्नान जीर्ण रोगों से पीड़ित रोगों के लिए हितकारी होता है, ठीक है, या विशेषकर हितकारी है। तो इसमें बेसिकली क्या करते हैं कि पहले sun bath कराते हैं, फिर उसके बाद ठंडे पानी से धुलते हैं या गीले तौलिए से स्नान कराते हैं, पोंछ देते हैं, ठीक है। अगर रोगी क्षीण है तो ठंडी पत्ती रखते हैं और उसके बाद क्या होता है कि जो विजातीय जो टॉक्सिक तत्व होते हैं वो शरीर से बाहर निकल जाते हैं, ठीक। फिर इसके बाद देखते हैं गीली चादर से धूप स्नान, ठीक है। तो इसमें क्या होता है देखते हैं कि सर्वप्रथम रोगी को सूखे कंबल में लगे पेट कर धूप में लटाते हैं और जब शरीर गर्म हो जाए तब सूखे कंबल को हटाकर जंघा तक गीले वस्त्र से ढक देते हैं। वस्त्र के सूखने पर हल्का पानी से छिड़काव कर देते हैं और जंघा के नीचे सूखे वस्त्र से ही ढका रहता है। सिर पर शुरू से गीला वस्त्र ढकते हैं। यह स्नान 20 से 30 मिनट तक का होता है और इसके बाद कटी व मेहन स्नान कराते हैं। सो बेसिकली इसमें क्या करते हैं कि जो पर्सन होता है उसके जो sun bath कराते हैं पहले, फिर उसके बाद जब बॉडी हीट हो जाती है तो गर्दन से लेके जंघा तक इतने एरिया में गीला कपड़ा रख देते हैं, ठीक है, और नीचे के एरिया को सूखा ही रखते हैं और जैसे जैसे सूखता जाता है तो उस पर पानी का छिड़काव करते रहते हैं और sun bath कराते हैं, ठीक है। यह स्नान 20 से 30 मिनट तक ले सकते हैं, ठीक है, और इसके बाद कटी या मेहन स्नान कराते थे हैं, ठीक। सो ये हो गया गीली चादर का धूप स्नान। फिर इसके बाद देखते हैं स्थानीय धूप स्नान, लोकल जो sun bath होती है इसको, ठीक है। तो इसमें बेसिकली आंशिक धूप स्नान भी कहा जा सकता है, ठीक है। इस स्नान में जिस अंग को धूप से स्नान कराना है सिर्फ उसे ही खुलाकर धूप में रखते हैं। जिस पार्ट को, जैसे हाथ में स्नान कराना सिर्फ हाथ को रखते हैं, ठीक है, सिर्फ शरीर ढका रहता है। आप शर्ट पहन के गए, सिर्फ हाथ में मतलब कि शर्ट को वापस लपेट करके आपका हाथ निकाल दिया और उसी को ही sun bath करा दिया, ठीक है। धूप के बाद गीले तौलिए से उस स्थान को पोंछकर पुनः धूप स्नान कराते हैं और इस प्रक्रिया को 3 से 4 बार दोहराते हैं। फिर इसके बाद देखते हैं रंगीन कांच के शीशों अथवा पन्नियों के द्वारा धूप का सेवन। तो इस स्नान में रंगीन शीशों अथवा रंगीन पन्नियों से सूर्य की किरणें प्रवेश करा फिर रोगी पर डाला जाता है। ठीक है, तो रोगी पे कलर्ड जो कलर होता है वो डाला जाता है। ठीक है, मतलब कि जो सूर्य की किरणें होती है उसको रंगीन शीशे से पास कराते हैं और जिस कलर का होता है वही रेज पास होंगी। जिससे वह कांच जिस रंग का है उसी रंग की किरणें रोगी तक पहुंचती हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं जैसे पित्तज व्याधियाँ हैं तो हरे कलर का कांच लगा दिया तो हरी रेज निकलती हैं जिससे उसे आराम मिलेगा। ब्लू कलर का निकाल लगा दिया तो ब्लू कलर का नीले रंग का जो कांच होता है वो भी पित्त के विकारों में यूज़फुल होता है। ठीक है, और ये यह स्नान विशेष रंग की किरणों का लाभ उठाने के लिए किया जाता है। कोई स्पेसिफिक किरण चाहिए होती है। ठीक है, जैसे मान लीजिए त्वक विकार हैं और पित्तज विकार हैं तो उसमें बेस स्पेसिफिकली देखा जाए तो ब्लू कलर बहुत फ़ायदेमंद होता है, तो ब्लू कलर का जो सेवन होता है कांच के द्वारा कर सकते हैं। ठीक, सही हो गया शीशे। और अगर इसी तरह की कलर्ड पन्नियाँ भी लगा देते हैं तो उससे भी वही रेज निकलती हैं, सो उसका प्रयोग भी किया जा सकता है। फिर इसके बाद देखते हैं आतप स्नान के लाभ क्या होते हैं। ठीक है, मतलब धूप सेवन से लाभ क्या होते हैं। तो आतम सेवन के पश्चात स्नान कर लेने से विजातीय द्रव्यों का शरीर से निष्कासन हो जाता है तथा रोमकूप खुल जाते हैं। ठीक, जो टॉक्सिक पदार्थ हैं वो शरीर से बाहर निकल जाते हैं और जो रोमकूप है वो खुल जाते हैं। ठीक, जीवनीय शक्ति बढ़ती है, इम्यूनिटी बढ़ती है, रोग उत्पादक जीवाणु नष्ट हो जाते हैं, जो भी जीवाणु जिनसे रोग की उत्पत्ति हो सकती है वो नष्ट हो जाते हैं। ठीक, शरीर में सभी रंगों का प्रवेश हो जाता है जिससे सभी रंगों की समावस्था बनी रहती है। ठीक, सभी रंग प्रवेश हो जाएंगे तो जो कम रंग होगा, जिस रंग का प्रभाव कम होगा उसका प्रभाव भी सामान्य अवस्था में आ जाएगा और जिन रंगों की कमी होती है उनकी पूर्ति भी हो जाती है। शरीर की सभी कोशिकाओं में सूर्य की किरणों के प्रभाव से ऊर्जा का संचार होता है। ठीक, मतलब कोशिकाओं में सभी सेल्स में ऊर्जा का संचार होता है। थकान दूर होती है, मांसपेशियों की कार्य क्षमता का विकास होता है। ठीक है, जो मसल्स हैं उनकी कार्य क्षमता का विकास होता है। विजातीय द्रव्यों के निष्कासन से रक्त शुद्ध होता है। ठीक, ब्लड प्यूरिफाई करने में भी ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। शरीर में विटामिन डी का निर्माण होता है। हम सभी जानते हैं कि आ, सन जो है वो विटामिन डी के सिंथेसिस में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गर्भिणी स्त्री को गर्भावस्था के लक्षण जैसे श्रम, कटिशूल, हरलास आदि में लाभ प्राप्त होता है। सन सन लेने से गर्भिणी के लिए भी फायदेमंद है और आतप के सेवन से स्तन्य की भी वृद्धि होती है। सो ये हो गया आतप स्नान के लाभ। फिर इसके बाद देखते हैं जो सूर्य की किरणें हैं इनके उपयोग की अन्य विधियां। तो सूर्य किरण चिकित्सा में आतप सेवन के अतिरिक्त विभिन्न रंगों की बोतलों में पानी भरकर शक्कर, मिश्री, घी आदि व वायु औषधि उपयोग के लिए तैयार किए जाते हैं। तो कलर्ड पानी, अब कलर्ड बॉटल है तो उसमें, उसके अंदर तो स्पेसिफिक कलर ही जाएगा। सो उसमें पानी रख दिया, शक्कर रख दिया, मिश्री, घी, तेल रख करके उसको औषधि उपयोग के लिए भी तैयार किया जा सकता है, ठीक है। सो पानी तैयार करने की विधि क्या है इसके बारे में जानते हैं। सो अगर सामग्री की बात की जाए तो सामग्री के अंतर्गत सात रंगों की कांच की बोतल ले सकते हैं या मुख्य तीन रंग की जो बोतलें होती हैं वो ले सकते हैं और उसी रंग के कॉर्क भी रखते हैं, ठीक है। स्वच्छ पानी रखते हैं, लकड़ी की चौकी रखते हैं जिस पे बोतलें रख सकें और अलग अलग रंगों से तैयार पानी को अलग अलग रखने के लिए अलमारी भी रखते हैं। सेम कलर अलग अलग जो आ, कलर के तैयार पानी है वो एक साथ नहीं रखे जाते जिससे उनके प्रभाव नष्ट हो जाते हैं, ठीक। फिर देखते हैं विधि क्या है। सो विधि क्या है देखते हैं कि पानी की बोतल में थ्री फोर्थ मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट भाग तक भर पानी भर देते हैं और फिर बोतल को चौकी पर धूप में रख देते हैं, ठीक है। और बोतल पर प्रातः और शाम की धूप पड़नी चाहिए। तो जिस कलर की भी बोतल होगी उस रंग का प्रभाव पानी के अंदर जाएगा और वो उसी के अनुसार रोगानुसार यूज़ हो सकता है। अगर समय की बात की जाए तो सुबह नौ से शाम पाँच बजे तक, ठीक है। और अगर जल देखा जाए तो चार घंटे में जो ये जो औषधीय जल है ये तैयार हो जाता है। तैयार पानी उसी बोतल में छः या सात दिन तक सही रहता है, ठीक है। और यदि पानी को हम नॉर्मल बोतल या सफ़ेद बोतल में रख दिया जाए तब दो दिन में ही उसके गुण नष्ट हो जाते हैं, ठीक। तैयार पानी पर अन्य किसी रंग का प्रकाश नहीं पड़ना चाहिए और पानी का उपयोग पानी के स्वतः ठंडा होने पर करना चाहिए, जब वो स्वांग से मतलब खुद से ठंडा हो जाए तब करना चाहिए। इसी तरह शक्कर वाले शक्कर बनाने में तीन मास, घी बनाने में चालीस दिन व तेल बनाने में दो मास तक का समय लग जाता है। सो ये हो गया हीलियोथेरेपी मतलब सूर्य किरण एवं रंग चिकित्सा, ठीक है। और इस जो हीलियोथेरेपी या सूर्य किरण के और कौन-कौन से प्रयोग किए जा सकते हैं, आप चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आपको पता है तो ज़रूर बताइए, जिससे जो भी पढ़ने के लिए आते हैं, इन्फॉर्मेशन के लिए आते हैं, उन्हें भी पता लगे। अगर आपको वीडियो समझ में आई हो, पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। And thank you so much for watching.